आज मैं बनाऊंगी कांदा पुहा या फिर इसको आप पुहा उपमा भी बोल सकते हैं नमस्कार भुमिच की चैनल लाइफ टैल में आपका बहुत बहुत स्वागत है अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइक उन दबा के अगरा पुहा उन कर ले लाइक शया जरूर करें यहां पर मैंने इंग्रेडियंट का लिश्ट दे दिया है इसको आप डेस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हैं तो यहां पर मैंने कांदा पुहा बनाने के लिए मीडियूम साइज का पुहा लिया है लग बग दो क लिगने के बाद इसको हम अच्छे से ऐसे धो लेंगे इसको दो तीन पानी में धो के ड्रेन करना है अभी देखिए दो तीन पानी में धो के मैंने निकाल लिया है इसको अभी हमें एक कड़ाई में लेंगे तेल इसमें थोड़ा सा हापकप जितना मुंफली को भून लेंगे मुंफली हमारा हो गया है रोस्ट इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में अभी उसी कडाई में डालेंगे जीरा और राई जीरा राई आपको हाफफ चमच लेना है अभी इसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे मैंने एक प्याज कटा हुआ लिया था इसमें प्यास थोड़ा सौप्ट होने के बाद इसमें हम डालेंगे टोमाटो बारिक पीसेज में काटना है आपको अभी इसमें डालेंगे करी पत्ता धन्या पत्ता और एक-दो हरी मिर्च काटके डालना है अभी इसमें आपके स्वादानुसार नमक डालें लगवग एक चमत के पर आलमिर्स पाउडर इन सभी को डालके थोड़ा साम पानी डालेंगे इसमें अभी धकन लगा देंगे और पास मिनिट के लिए या फिर दो तिर मिनिट के लिए इसके पखने देना है धकन लगा के दो-तिर मिनिट के बाद मैं खोल के देख रही हूं तो टोमाटो अर बाकी कि जीतना मिटशाले है अच्छे से गल गया है बीच में थोड़ा थोड़ा सा हिलाया था अभी जो फूहा धुला हुआ था इसमें डालके अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे अभी ये मिक्स करने के बाद आपका जो पोहा उपमा या कांदा है कांदा पोहा जो है ये रेडी है खाने के लिए आप चाहिए तो ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं या फिर इबिनिंग स्नक्स में उपर से हमारा जो भूना हुआ मुंफली था इसको डाल के मिक्स कर लेंगे लेक्सिवन बॉक्स में चेक कर सकते हैं वीडियो अगर पसंद आयों तो एक लाइक करें सब्सक्राइब करके बेल आइकउन जुरूर दबाएं थैंक्यू